दोसो आज की इस वीडियो में हम लोग Tad Hughes की एक बहुत ही famous poem पढ़ेंगे इस poem का नाम है The Thought Fox इसके पहले मैं एक और poem explain कर चुका हूँ Hawk Roasting अब इस वीडियो में क्या खास है दोसो आपको The Thought Fox की line by line explanation तो हर जगे मिल जाएगी Basically मैं भी क्या करता हूँ आपको line by line explanation तो दे देता हूँ लेकिन उसका deep meaning नहीं बताता अब से मैंने कुछ changes किया है जो आपके answer writing में आपको बहुत help करेंगे किसी भी poem को समझाने का एक अच्छा तरीका होता है कि उसका background meaning बताया जाए या फिर ये poem हमारे लिए कैसे काम की है ये बताया जाए दोस्तों मैंने कुछ techniques change की है इस वीडियो में मैं आपको line by line explanation नहीं बताऊँगा बलकि इसका deep meaning बताने ही कोशिश करूँगा चले शुरू करते हैं बहुत interesting होने वाली ये वीडियो मिलता हूँ इस वीडियो के end में दोस्तों इस poem को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि Tad Hughes ने इस poem को अपने एक volume of poems The Hawk in the Rain में पबलिश करवाया था मैं इस poem को deeply बताने से पहले आपको इसकी summary समझा देता हूँ कि इसमें Tad Hughes ने क्या बूलने की कुशिश किये एको इस poem की शुरूवात में वो बोलते हैं कि रात का time है midnight आधी रात का time है और इस वक्त हमारे poet imagine कर रहे हैं कि वो एक forest में है jungle type का आधी रात को जंगल में होना बहुत खतरनाग है लेकिन actually वो अपने room में बैठे हुए घड़ी की टिक-टिक की आवाज आ रही है और उनकी हाथ में है एक blank page blank page का मतलब जिस पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ और उनकी उंगलियां उस blank page पर move कर रही है शायद वो कुछ लिखने वाले है या फिर लिखने की सोच रहे है लेकिन ये हमें साफ हो जाता है कि वो अकेले बैठ है अब यहाँ पर वो माहौल को थोड़ा creepy बनाने के लिए क्या बोलते है कि मुझे मेरे अलावा सिर्फ दो ही चीज़े living लग रही है जिन्दा लग रही है एक तो वो घड़ी की टिक टिक की आवाज और दूसरा मेरी जो fingers है blank page पर move कर रही है वो सिर्फ दो ही चीज़े है लेकिन तभी अचानक से मुझे ऐसा feel हुआ कि एक और चीज़ है जो जिन्दा है अब वो क्या चीज़ है वो बताने से पहले वो ये बताते हैं कि मेरे room से बाहर की तरफ stars नजर नहीं आ रहे थे window से अगर मैं window की तरफ देखूँ तो आस्मान में मुझे stars नजर नहीं आ रहे थे लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई चीज़ उस darkness में मेरे पास आती जा रही है जो धीरे धीरे मेरे पास बढ़ रही थी मेरी solitude को मतलब मेरे अकेले पन को disturb करने के लिए पर वो reveal करते हैं कि वो एक fox है मतलब एक लोमड़ी जो मेरी तरफ बढ़ रही थी शायद वो जंगल से आय थी और मेरी तरफ बढ़ते हुए मैंने फील किया कि उसकी जो नाक है ना fox की नाक वो जंगल में पत्तों से तहनियों से टच हुई कि माहौल बहुत ठंडा था बाहर बर्फ पड़ी हुई थी snow जो soft बर्फ होती है जिस पर चलने से निशान बन जाए तो वो fox जैसे जैसे आगे बढ़ रही थी ना तो टैड हुक्स बोलते हैं कि जैसे जैसे वो fox आगे बढ़ रही थी ना तो पेडों के बीच में जो snow पड़ी हुई थी उस पर उसके पैरों के निशान बनते जा रहे थे बस वो उस fox के बारे में इतना बताते हैं तब ही अचानक वो fox लोमड़ी आकर उनके दिमाग के dark hole में घुश जाती है बस इतना सा हुआ वो बोलते हैं कि अभी भी मुझे window से कोई stars नजर नहीं आ रहे हैं घड़ी की टिक टिक की आवाज अभी भी आ रही है लेकिन अब वो blank page blank नहीं रहा मतलब उस पर शायद उन्होंने कुछ लिख लिया है Actually दोस्तों ये fox ये लोमड़ी जो है उनके दिमाग की उपज है मतलब real लोमड़ी है नहीं है ये just Ted Hughes की imagination है वो animals के बारे में बहुत लिखना पसंद करते थे तब ही तो उन्होंने इस पोएम का title दिया है The Thought Fox वो चाहते तो इसे fox नाम भी दे सकते थे लेकिन उन्होंने नाम दिया The Thought Fox देखो इस पोएम में हमें कई सारी themes दिखाई देती है जैसे poet अपने room में अकेले बैठ है और एक inspiration का wait कर रहे है या फिर एक idea का wait कर रहे है कि blank page पर क्या लिखा जाए तब वो एक fox को imagine करते है वो कहते है कि वो धीरे-धीरे मेरी तरफ बढ़ती है और मैं दिमाग में घुज जाती है अब एक ordinary reader के लिए ये poem थोड़ी difficult होगी समझने में लेकिन critics ने इस poem की बहुत तारीफ की है जैसे fox है उसको एक cunning type का जानवर माना जाता है जो चालाग होता है और दूसरे जानवरों का advantage लेता है लेकिन यहाँ पर Ted Hughes ने fox को एक poetic idea की तरह लिया है यह चीज यह दिखाती है कि वो animals से कितना प्यार करते थे मतलब आप उनकी बाकी poems में भी देखोगी कि वो animal imagery का use करते है वो इस poem के जरीए यह बताना चाहते है कि artistic inspiration जो होती है वो fox की तरह होती है एक fox जैसे mysterious होती है unpredictable होती है और धीरे धीरे हमारे दिमाग की imagination की darkness में धीरे धीरे move करती है जैसे वो fox कर रही थी और इस poem के जरीए वो यह भी बताने की कोशिश कर रहे हैं कि writing के लिए बहुत ही patience और concentration की जरुरत पढ़ती है और थोड़ा सा लग क्योंकि writing जो होती है न वो patience का game होती है एक छोटी सी inspiration की जरुरत पढ़ती है उसके लिए और वो inspiration कभी भी आ सकती है किसी भी mysterious way में आ सकती है जैसे यह लोंबडी हमारे तरफ बढ़ती है उमीद करता हूँ इस वीडियो में आपको इस thought fox poem का deep meaning समझ में आया होगा कि किसलिए critics ने इस poem को admire किया है अब जब आपने ये वीडियो खतम कर ली है तो मैं उमीद करता हूँ आपको ये poem समझ में आये होगी दोस्तों इसी तरीके से मैं future में कोई भी वीडियो बनाऊँगा आपको उस वीडियो में poem का deep meaning बताने की कोशिश करूँगा या फिर कोई भी novel पड़ा हूँगा तो कैसे वो हमारे लिए काम की है ये भी बताने की कोशिश करूँगा चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलता हूँ next वीडियो में